Dear students, today we will read An Alien Hand Part 1 from the book An Alien Hand. Open your books at page number 66. Before you read, have you heard of the Viking mission of Mars? क्या आपने मंगल ग्रह पर होने वाले विकिंग मिशन के बारे में पढ़ा है? The National Aeronautics and Space Administration NASA Viking mission to Mars was composed of two spacecraft, Viking 1 and Viking 2, each consisting of an orbiter and a lander. बच्चों, नासा की full form the National Aeronautics and Space Administration होती है और नासा ने मंगल ग्रह के लिए विकिंग मिशन चलाया, जिसके अंतर्गत उसने दो स्पेसक्राफ्ट विकिंग वन और विकिंग टू को भेजा, जिनमें दोनों में एक एक ऑर्बिटर और एक एक लैंडर था। ऑर्बिटर बच्चों प्लेनेट के चारों ओर चक्कर वाला लगाने वाला और लैंडर होता है वहाँ पर लैंड करके वहाँ पर परीक्षण करने वाला। The primary objectives were to obtain images and samples of the Martian surface and soil and search for any possible sign of life. इसका प्राथमिक उद्देश्य मंगल ग्रह के सरफेस का के सैंपल्स लाना और वहाँ की तस्वीरें लाना था, वहाँ की मिट्टी की के सैंपल्स भी लाना था, जिससे ये देखा जा सके कि वहाँ जीवन संभव है या नहीं। Viking Viking one was launched on twentieth August 1975 and arrived at the Mars on 19 June 1976. अब विकिंग वन 20 अगस्त 1975 को लॉन्च किया गया और 19 जून 1976 को वो मार्स पर पहुंचा। Viking two was launched on 9 September 1975 और entered Mars orbit on 7 August 1976। और विकिंग टू को 9 सितंबर 1975 को लॉन्च किया गया और वो 7 अगस्त 1976 को मार्स पर एंटर हुआ। Beside taking photographs and collecting other science data on the Martian surface, the two land landers conducted three biology experiments to look for possible signs of life. अब दोनों के दोनों जो स्पेसक्राफ्ट थे, इन्होंने मंगल ग्रह की जो सरफेस थी वहाँ से उन्होंने के डाटास भी कलेक्ट किए और साथ में फोटोग्राफ्स भी ली और इन दोनों ने जितना वो मटेरियल लाया था उस पर तीन बायोलॉजी एक्सपेरिमेंट हुए।
जिनमें देखा गया कि वहाँ जीवन संभव है या नहीं। There is no clear evidence of the presence of living micro organism in the soil near the landing site. और जहाँ पर ये स्पेसक्राफ्ट लैंड हुए थे, वहाँ से जो मिट्टी लाई थी, उनमें जो जितने भी परीक्षण हुए, उनसे कुछ भी, कोई भी क्लियर एविडेंस नहीं मिला कि यहाँ पर जीवन जीवन संभव है या नहीं। Tillu and his parents live beneath the surface of the planet under artificial condition. Tillu और उसके माता पिता इसके ग्रह के सतह के नीचे में कृत्रिम स्थितियों में रहते हैं। Tillu has heard and read about sun and stars. He has never seen them. Tillu ने सूर्य और तारों के बारे में पढ़ा और सुना तो है, परंतु उसने देखे नहीं है। Tillu's father goes to work through a secret passage and Tillu wants to know all about it. Tillu के पिताजी एक गुप्त मार्ग से अपने काम पर जाते हैं और टिल्लू उसके बारे में जानना चाहता है। Tillu, how often have you been told not to go that way? Tillu, तुम्हें कितनी बार बताया है कि उस रास्ते से नहीं जाना है। But why does daddy go there every day? पर डैडी तो प्रतिदिन उस रास्ते से जाते हैं। Because that's his job Tillu, क्योंकि वो उनकी जॉब है, उनकी नौकरी है, वो काम पर जाते हैं। That way was an underground passage. Tillu उस रास्ते से अंडरग्राउंड मतलब वो धरती के ज़मीन के नीचे वाले रास्ते से। Tillu's father went every day for work along that passage. अब उस टिल्लू के पिताजी प्रतिदिन उसी रास्ते से काम पर जाते हैं। And every day he came back from that direction, और वहीं से वापस आते हैं। What lay at the end of that forbidden route? वो उस छुपे हुए रास्ते से कहाँ जाते हैं? Not only Tillu but a great majority of the community would have like to know. अकेला टिल्लू ही नहीं जानना चाहता, उनकी कम्युनिटी के उनके लोग, बहुत सारे लोग इस बारे में जानने के इच्छुक हैं। Tillu's father was one of the select few permitted to go that way. Tillu के पिताजी भी को भी कुछ लोगों की तरह उस रास्ते से जाने की अनुमति प्राप्त है। तो वहाँ पर उस रास्ते से जाने के लिए कुछ ही लोगों को, खास लोगों को उसकी अनुमति है बच्चों, हर कोई उस रास्ते से नहीं जा सकता। The above conversation invariably took place between Tillu and his mother whenever he insisted on following his father. अब ये जितने जो हम पढ़ रहे थे, ये सारी बातचीत टिल्लू और उसकी माँ के बीच की है, जब वो अपने पिता के जिस रास्ते से गए थे उनका पीछा करने की कोशिश करता है। टुडे हाउएवर वॉज डिफरेंट. आज का जो दिन था वो ये कुछ अलग था। Tillu's father was enjoying a siesta at home and Tillu manage to get hold of his security card. Tillu के पिताजी दोपहर का खाना खाकर आराम का मजा ले रहे थे। सिस्टा होता है बच्चों, दोपहर बाद जो खाना खाने के बाद आराम करते हैं उसका मजा लेने को उसको बोलते हैं सिस्टा। और टिल्लू उनका कार्ड, सिक्योरिटी कार्ड है जो सुरक्षा कार्ड, उसको उठा लेता है। Then evading, evading his watchful mother's eyes, Tillu made his way to the forbidden passage. अब टिल्लू क्या करता है, अपनी माँ की नज़रें बचा के उस रास्ते पे चला, जो, जो छुपा हुआ रास्ता था, सुरंग थी, उसमें उस रास्ते पे जाता है। A metal door barred his entry. और बिल्कुल जब वो जाता है उस रास्ते पे स्टार्टिंग में तो एक मेटल का डोर आता है। But Tillu had watched his father slip the magic card into a slot. परंतु टिल्लू ने अपने पिताजी को उस जुदाई कार्ड के लिए, मैजिक जो जादू वाला कार्ड था उसको देखा होता कि वो किस कैसे स्लॉट में रखना है। He did the same, वो वैसा ही करता है। And the door open noiselessly, और दरवाज़ा बिना शोर के खुल जाता है। A well lit passage seemed to beckon him, और उसको एक आगे को रास्ता दिखाई देता है। Snatching the card which had come out of another slot in the wall. अब उसको आगे दीवार में एक और खाना दिखाई देता है। Till, Tillu started his march along, और वो उसमें भी बड़ा कार्ड रख देता है और आगे चलना शुरू कर देता है। अ जेंटल अपवर्ड स्लोप, और ये मतलब बहुत सीधा सा रास्ता। For the passage led from underground habitat to the surface of the planet. और ये जो था आगे जो रास्ता था, ये जो सुरंग थी, ये सरफेस पे ऊपर, मतलब ग्रह जो धरती थी मंगल ग्रह की, उस पे ऊपर आ जाती थी। ये यहाँ पर मतलब उसके रास्ते का दूसरा कोना था जो कि सरफेस पे ले आता था ऊपर। Tillu looked forward to seeing the sun if was day time और the stars if it was night, about which he heard and read so much. और टिल्लू सोचता हुआ जाता है कि अगर तो दिन होगा तो वो सूर्य देखेगा, अगर वो रात होगी तो वो तारे देखेगा।
आगे वो ही सोचता हुआ आगे चलता है, look forward. But alas that wasn't to be, परंतु यह नहीं हो पाया। Thank you student, इसके आगे का लेसन हम कल पढ़ेंगे।